आज हम Air Handling Units के बारे में बात करेंगे, fundamentals of air handling units, जिसे हम शॉर्ट फॉर्म में AHU भी बोलते हैं। तो दोस्तों, ये आपके सामने AHU का एक थ्री डी ग्राफिक्स आपको दिख रहा होगा। कुछ AHU हमारा टिपिकल AHU इस तरह का होता है। AHU में अगर हम कंपोनेंट्स देखें तो मेनली जो मेजर कंपोनेंट्स होते हैं वो कूलिंग कॉयल होता है, उसका ब्लोअर होता है, उसके साथ मोटर होती है, फ़िल्टर्स होते हैं इसके, और जहाँ पे आर एच कंट्रोल करना होता है वहाँ पे हम हीटिंग कॉयल भी देखते हैं या हीटर देखते हैं साथ में। तो आपको इससे फिगर से आपको दिख रहा होगा कि ये AHU का जो ब्लोअर है, जब ये ब्लोअर रन करता है तो ये एयर को सक करता है और ये डिस्चार्ज करता है। जो एयर कंडीशनिंग रूम में एयर जाती है, उसके बाद एयर वहाँ से रिटर्न एयर आती है, रिटर्न एयर वापस से फिर से फ़िल्टर से होते हुए आती है। बट इसमें क्या होता है कि हम ten percent air fresh air को मिक्स करते हैं, ठीक है दोस्तों, और फिर वो एयर जो है जाती है रूम में। फ्रेश एयर इसलिए मिक्स करते हैं क्योंकि बार बार से वही एयर सर्कुलेट होती रहेगी तो अंदर सफोकेशन फील होता है, सी ओ टू लेवल बढ़ता है, इसलिए हम ten percent fresh air extra add करते हैं और उस टेन परसेंट एयर को यहाँ से रिमूव करते हैं, एग्जॉस्ट करते हैं। तो ये आपको इस फिगर से आपको कुछ AHU का आइडिया लग गया होगा। अब हम इसका सिंगल लाइन डायग्राम पे डिस्कस करेंगे जिससे आपको और बेहतर समझ में आएगा। ये आपको AHU का सिंगल लाइन डायग्राम दिख रहा है, इसमें और भी ज़्यादा कंपोनेंट हैं। तो ये मेनली मेरे पास operation थिएटर का AHU का एक सिंगल लाइन डायग्राम है। ये काफ़ी टिपिकल होता है, काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड भी होता है। इससे अगर इस AHU को आपने operation थिएटर के AHU को या क्लीन रूम के AHU को आपने समझ लिया बारीकी से, तो फिर आपको किसी भी AHU में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो दोस्तों आप ये देख रहे होंगे, जैसा कि मैंने बोला AHU के जो मेजर कंपोनेंट होते हैं, कूलिंग कॉयल है, ब्लोअर है, उसके साथ ये मोटर है। अब मैं इसके working को बताता हूँ, इसका operation को बताता हूँ। कूलिंग कॉयल से क्या होता है, हमारा जो चिलर प्लांट रूम से चिल वाटर आ रहा है वो पाइप कनेक्ट होते हैं। आप ये देख रहे हैं चिल वाटर सप्लाई और चिल वाटर रिटर्न। इस पाइप में काफ़ी सारे इक्विपमेंट होते हैं, जैसे P G T G, pressure gauge, temperature gauge और वॉल स्ट्रेनर होता है। इसके बारे में हम बाद में डिस्कस करेंगे, बट अभी हम इसके Working principle के बारे में आपको बता दें कि आप ये देख रहे हैं, सबसे पहले जब ये ब्लोअर हमारा चलता है तो ये एयर सक करता है। जो ये एयर रिटर्न एयर डक्ट से होते हुए आती है। रिटर्न एयर डक्ट हमारे जो रूम जहाँ पे एयर कंडीशनिंग हो रही है उस रूम से एक डक्ट आती है, रिटर्न एयर डक्ट, उससे एयर आती है। <clears throat> और ये एयर आकर फिर ये मिक्सिंग चैम्बर में आती है। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि टेन परसेंट फ्रेश एयर भी एम्बिएंट से हम लेते हैं, एटमॉस्फेयर से लेते हैं, तो ये टेन परसेंट एयर आकर यहाँ पे मिक्स हो जाती है। उसके बाद आप देख रहे होंगे कि यहाँ पे एक फ़िल्टर देख रहे होंगे, ये फ़िल्टर है जो M E R V eight filter है, जिसको हम प्री फिल्टर बोलते हैं। ये फ़िल्टर हम लगाते हैं। यहाँ क्या होता है कि एटमॉस्फेयर में काफ़ी डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, तो ये सारे डस्ट पार्टिकल यहाँ पे फ़िल्टर हो जाते हैं। उसके साथ आप ये देख रहे होंगे ये वी सी डी है, वॉल्यूम कंट्रोल डैम्पर है। यहाँ पे हमें जैसे टेन परसेंट फ्रेश एयर लेना है, सपोज करो और थाउजेंड सी एफ एम का AHU है तो हमें हंड्रेड सी एफ एम यहाँ से लेना है, तो हंड्रेड सी एफ एम एडजस्ट हम कर देते हैं ये वी सी डी से, मैनुअल वी सी डी से। उसी तरह से रिटर्न एयर में भी आप देखेंगे तो आपको एक फायर डैम्पर दिख रहा होगा। ये फायर डैम्पर है, इन केस ऑफ फायर में ये क्लोज हो जाता है। इसी कंट्रोलिंग में मैं आपको बताऊंगा अगली वीडियो में। तो आप ए, मतलब एक व्यू ले लें कि यहाँ एक fire damper return air duct के पास होता है, उसके बाद वी सी डी होती है, यहाँ से एयर निकलती है, निकलने के बाद ये मिक्सिंग चैम्बर में आती है, उसके बाद से फाइन फिल्टर होता है, फाइन फिल्टर से होकर गुजरती है। आपको पता होगा एयर कंडीशनिंग का मतलब ये है कि simultaneously control of temperature, air purity. तो ये जो फिल्टर लगा हुआ है वो एयर प्योरिटी के लिए है। पहले एम्बिएंट की फिल्टर एयर यहाँ पे फिल्टर हो गई, ये M E R V eight था जिसको हम प्री फिल्टर बोलते हैं। उसके बाद ये देख रहे हैं M E R V thirteen filter है, ये फिल्टर का कोड है जिसको हम फाइन फिल्टर बोलते हैं। फाइन फिल्टर आपने देखा होगा या बैग फिल्टर भी होता है, तो वो भी मैं आपको प्रैक्टिकली फ़ोटो दिखाऊंगा। तो ये उसके बाद फ़िल्टर से यहाँ से बिल्कुल छोटे छोटे पार्टिकल्स जो होते हैं एयर के, डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, वो फिल्टर्ड हो जाते हैं। उसके बाद हमारी एयर जो गुजरती है वो कूलिंग कॉयल से होकर गुजरती है। कूलिंग कॉयल में दोस्तों आप देख रहे होंगे चिल्ड वाटर सप्लाई ब्लोअर के साइड होता है और रिटर्न जो होता है वो फिल्टर के साइड होता है। वो इसलिए करते हैं कि हॉट टू हॉट कॉन्टैक्ट और कोल्ड टू कोल्ड कॉन्टैक्ट बना बनाना होता है। जब एयर यहाँ से पास हो तो एयर पहले प्री कूल्ड हो जाए, फिर उसके बाद जो हमारा चिलर से टेम्परेचर जैसे बिल्कुल मिनिमम टेम्परेचर सेवन डिग्री सेल्सियस जो आ रहा है, जो भी आ रहा है, वो उससे होकर मतलब एक तरह से प्री कूल्ड होकर निकले, जिससे एफिशिएंसी AHU की बढ़ जाए, AHU पे लोड ना आए ज़्यादा। तो ये इसका कूलिंग कॉयल है। कूलिंग कॉयल से जब एयर गुजरती है तो एयर क्या हो जाती है, ठंडी हो जाती है बिल्कुल। अब ये चिल्ड एयर हो जाती है, चिल्ड एयर उसके बाद यहाँ से गुजरती है। अब होता क्या है दोस्तों, जब ये एयर यहाँ से कूलिंग कॉयल से होकर गुजरती है तो ये कूलिंग कॉयल पे कंडेंसेशन होने लगता है। आपने देखा होगा इस पर कभी भी AHU में मॉइस्चर यहाँ पे आ जाते हैं, काफ़ी पानी आने लगता है। तो ये ये ट्रे देख रहे हैं आप, ये cable tray sorry drain tray होता है। ड्रेन ट्रे से यहाँ से एक ड्रेन पाइप लगाकर यू ट्रैप भी बनाते हैं। तो उसके बारे में आपको बताएंगे AHU के इंस्टॉलेशन में। पहले आप इसके Working principle समझ लें।
तो ये ड्रेन ट्रे में पानी आ जाता है। उसके बाद जब ये एयर निकल जाती है, जब कंडेंसेशन हो जाता है, मॉइस्चर सारे एक्सट्रैक्ट हो जाते हैं, तो जो जब ये चिल्ड एयर निकलती है तो ये मिस्ट एलिमिनेटर से होकर गुजरती है। अब मिस्ट एलिमिनेटर आप हो सकता है शायद पहली बार सुन रहे होंगे। ये मिस्ट एलिमिनेटर क्या होता है? एक्चुअली होता क्या है कि जब आपने देखा होगा जब ब्लोअर चलता है वो काफ़ी स्पीड से चलता है, जब वो एयर सक करता है तो इसके साथ कुछ वाटर के ड्रॉप, वाटर पार्टिकल्स भी आ जाते हैं जो मोटर पे गिरते रहते हैं। अब वो अगर वो वाटर पार्टिकल्स एयर के साथ जाएंगे जहाँ पे हम एयर कंडीशनिंग करते हैं, सपोज करो ऑपरेशन थिएटर, वहाँ पे तो बिल्कुल भी ड्रॉपलेट्स, वाटर ड्रॉपलेट्स नहीं चाहिए होते हैं, तो इसलिए मिस्ट एलिमिनेटर यहाँ पे लगाते हैं कि सिर्फ एयर ही जाए। उसके बाद ये blower, blower air discharge, blower air, air discharge करता है कंडीशन स्पेस में जहाँ पे कूलिंग हमें करनी होती है। तो ब्लोअर के माउथ पे भी एक फ़िल्टर होता है, आप देख रहे होंगे एम ई आर फिफ्टीन जो लिखा हुआ है। एक्चुअली ये हेपा फ़िल्टर होता है। ये जो बैक्टीरियाज वगैरह बिल्कुल भी छोटे छोटे बिल्कुल माइक्रोन लेवल के जो पार्टिकल्स होते हैं वो यहाँ से फिल्टर्ड हो जाते हैं। फिल्टर होने के बाद ये आप देख रहे होंगे AHU के माउथ पे भी एक वी सी डी होती है, वॉल्यूम कंट्रोल डैम्पर होता है AHU के कैपेसिटी को कंट्रोल करने के लिए। एक्चुअली जो AHU की कैपेसिटी होती है वो सी एफ एम में AHU को हम उसको करते हैं, डिनोट करते हैं, और टी आर भी होता है, लेकिन जनरली हम जब भी बात करते हैं तो सी एफ एम ही करते हैं कि इसका क्या वॉल्यूम डिस्चार्ज का है। उसके बाद इसके मुंह, मुंह पे, इसके माउथ पे एक फायर डैम्पर भी होता है। अभी आप मैं आप देखे हुए हैं कि कभी कभी AHU में दो कूलिंग, दो कॉयल होती है, एक हीटिंग कॉयल होती है जो कूलिंग कॉयल के बाद होती है, बट इसमें यहाँ पे कूलिंग, हीटिंग कॉयल नहीं है, उसकी जगह पे ये स्ट्रिप हीटर लगा हुआ है। जो स्ट्रिप हीटर या हीटिंग कॉयल हम इसलिए लगाते हैं ताकि आर एच उसकी मेंटेन हो सके, जैसे जैसा कि हमें fifty to sixty percent R H maintain करना होता है, तो इसलिए हम ये लगाते हैं। अब एक चीज़ आप और ये देख रहे हो कि ये अलग से AHU के माउथ पे डिस्चार्ज पे ये ब्लीड एयर आउट दिखा रखा है। ये इसलिए दिखा रखा है कि अगर हम जो टेन परसेंट एयर को एक्स्ट्रा ऐड कर रहे हैं तो वो टेन परसेंट एयर यहाँ से ब्लीड ऑफ होती रहे। होता क्या है कि अगर AHU हमारा थाउजेंड सी एफ एम का है, हम थाउजेंड सी एफ एम मैंने यहाँ से डिस्चार्ज किया, वो रूम में थाउजेंड सी एफ एम गया, उसके बाद से रिटर्न भी वो थाउजेंड सी एफ एम आएगा। अगर आप यहाँ पे थाउजेंड सी एफ एम का मतलब टेन परसेंट हंड्रेड आता है, अगर आप हंड्रेड सी एफ एम यहाँ सेट करेंगे तो ये ग्यारह सौ सी एफ एम हो जाएगा। ग्यारह सौ सी एफ एम हम रूम में नहीं भेज सकते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जो हमने फ्रेश एयर सौ ऐड किया वो सौ यहाँ पे हम एग्जॉस्ट कर देंगे। तो क्या होगा, जो भी अंदर की जो बैक्टीरिया, बैक्टीरिया और छोटे पार्टिकल्स या जो भी आ रहे होंगे, ये दस परसेंट फ्रेश एयर ऐड होती रहेगी और ये दस परसेंट फ्रेश एयर एग्जॉस्ट होती रहेगी, जिससे हमारे अंदर प्रेशर भी मेंटेन रहेगा। यहाँ पे भी आप देखेंगे एक वॉल्यूम कंट्रोल डैम्पर होता है।
और एक फ़िल्टर दे रखा है। और ये आप देख रहे हैं ये AHU में एक लैंप होता है। जब हम AHU का डोर खोलेंगे तो वो लैंप जल जाता है, उसके साथ लिमिट स्विच से उसकी कंट्रोलिंग होती है। तो दोस्तों ये एक पूरा फंक्शन है, AHU इस तरह से फंक्शन करता है कि इसका काम ही है सिर्फ एयर को हैंडल करना, एयर को रूम से रिटर्न एयर को लेकर रूम से सर्कुलेट कराकर फिर उसको कूलिंग कॉइल के थ्रू उसको रूम एयर कंडीशनिंग स्पेस में भेजना चिल्ड एयर को। और ये चिल्ड कैसे होती है, इसमें हम चिल्ड वाटर पाइप कनेक्ट कर देते हैं। तो बेसिकली अब आपको इसका एक आइडिया मिल गया होगा कि AHU कैसे काम करता है। अब हम अगले वीडियो में AHU की कमीशनिंग, टेस्टिंग की बात करेंगे, AHU का CFM कैसे लेते हैं वो प्रैक्टिकली हम करके आपको दिखाएंगे। तो इसके लिए आप दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ। ओके दोस्तों, thank you.
आपका अपना प्रयास।